Hello everyone, welcome to online study point. आज है 6 जुलाई और आज के इस वीडियो में हम 6 जुलाई से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए, आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री पीडीएफ और पर डे के Current Affairs का ऑडियो भी मिल सकेगा। साथ ही यदि आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और आज हम कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं। राइट टू रिपेयर कानून ये लागू किया गया है ब्रिटेन के द्वारा, चर्चे में रहा ताल ज्वालामुखी, इसका विस्फोट अभी हाल ही में फिलीपींस में हुआ है। विश्व का सबसे अधिक टेम्परेचर ये दर्ज किया गया है जैकोगा, सॉरी, जैकोबाबाद में, जो कि पाकिस्तान में है। देखिए, कल मैंने आप लोगों को बताया था कि कर्क रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ये पाकिस्तान से गुजरती है। मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गई थी, वर्ल्ड मैप में मैंने देखा था कि इसकी सीमा कुछ लग रही है, लेकिन जब एशिया मैप में मैंने देखा तो ये इससे कुछ रह जा रहा है, मतलब कि पाकिस्तान के नीचे से जा रही है कर्क रेखा, इसे टच नहीं करती। तो इस कर्क रेखा के ऊपर में स्थित है पाकिस्तान और इसी का एक शहर है जिसका नाम है जैकोबाबाद। अगला है इंस्टाग्राम पर कब, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले भारतीय व्यक्ति विराट कोहली है। पूरी दुनिया में यदि पूछा जाए तो ये है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर। टोक्यो ओलंपिक में, टोक्यो पैरालंपिक में भारतीय दल का ध्वजवाहक नामित किया गया है मरियप्पन थंगावेलु को, और इन्हें 2020 के राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने दरबार मूव की एक सौ उनचास साल पुरानी जो परंपरा थी इसे समाप्त कर दिया है? तो ये समाप्त किया गया है जम्मू कश्मीर के द्वारा। जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा, इनके द्वारा इसकी घोषणा की गई है। दरबार मूव, अब ये है क्या? दरबार को मूव करना एक स्थान से दूसरे स्थान तक। तो देखिए इसके पीछे भी एक हिस्ट्री जुड़ी हुई है। महाराजा गुलाब सिंह के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, 1872 में इन्होंने इस परंपरा की शुरुआत की थी दरबार को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की। और ये तो आप सभी जानते हैं जम्मू कश्मीर की दो राजधानियां हुआ करती थी। कहने का मतलब है कि ग्रीष्मकालीन राजधानी ये श्रीनगर हुआ करती थी और शीतकालीन राजधानी ये हुआ करती थी जम्मू। तो छः छः महीने ये राजधानियाँ शिफ्ट होते रहती थी। अब राजधानियाँ शिफ्ट होती थी तो यहाँ की जो फाइलें होती थी एक ऑफिस की दूसरे ऑफिस में ये हर साल शिफ्ट की जाती थी छः छः महीने के अंतराल में। इससे 8000 से 9000 कर्मचारी इस कार्य के लिए लगते थे, टाइम भी जाता था और इसमें दिक्कत भी जाती थी। ये परंपरा एक सौ उनचास साल से चली आ रही थी, जिसे अब समाप्त कर दिया गया है मनोज सिन्हा के द्वारा। तो अब हम जान लेते हैं जम्मू कश्मीर के बारे में। जम्मू कश्मीर के पास ये वाला जो एरिया आप देख रहे हैं ये है एल ओ सी यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल, ऑक्साई चीन वाला एरिया, मतलब कि ये जो बॉर्डर है ये कहलाता है एल ए सी यानी कि line of actual control. Jammu Kashmir में स्थित है चेनानी नासरी सुरंग, जिसका नाम बदल करके श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग किया गया है। इसके अलावा दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित Railway पुल ये इसे जम्मू कश्मीर में बनाया गया है। यदि पूछा जाए किस नदी पर, तो ये चिनाब नदी पर बनाया जा रहा है।
आप और क्या रिलेट कर सकते हैं? तो देखिए, जम्मू कश्मीर का एक गांव है जिसका नाम है वेयान गांव, और ये भारत का ऐसा पहला गांव बना है जिसने अपनी सभी वयस्क आबादी का 100% वैक्सीनेशन ये कंप्लीट कर लिया है। और आप लोगों के लिए साइंस की ये जो नई पीडीएफ लॉन्च की गई है जिसमें आप लोगों को जनरल साइंस से रिलेटेड 7000 से अधिक प्रश्न ये मात्र 21 रुपये में मिल सकेंगे, क्योंकि किसी भी एग्जाम में साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन ये तो पूछे ही जाते हैं। One liner फॉर्मेट में ये आप लोगों के लिए पीडीएफ है, इसे आप परचेस कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पांचवी पीढ़ी की मिसाइल प्रणाली जिसका नाम है सी ब्रेकर, इसका अनावरण किया है? तो इसका अनावरण अभी हाल ही में किया गया है इसराइल के द्वारा। देखिए, इसराइल जो कि मिडिल ईस्ट एशिया की एक कंट्री है, बहुत ज़्यादा बड़ी कंट्री है नहीं, इसकी कुल पॉपुलेशन की यदि हम बात करें तो ये है 96 लाख, मतलब कि 1 करोड़ से भी कम की आबादी है। यहाँ इस समय टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बहुत ध्यान दिया जा रहा है, मतलब कि खासकर रक्षा के क्षेत्र में यदि आप देखेंगे तो कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि इसराइल ने एक ऐसा एडवांस लेज़र डेवलप कर लिया है जिसकी मदद से ये ड्रोन विमानों को भी ब्लास्ट कर सकता है लेज़र से टारगेट करके। तो ये तो आप लोगों को याद होगा। और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में यानी कि अपने रक्षा प्रणाली को मजबूत बनाने के लिए इसराइल के द्वारा डेवलप की जा रही है। इसी में अब एक नई चीज़ ऐड हो गई है। इसराइल के द्वारा हाल ही में एक नया बेहतरीन हथियार बनाया गया है जिसका नाम है सी ब्रेकर, और इस सी ब्रेकर को भारत में ब्रह्मोस मिसाइल की टक्कर का माना जा रहा है। इसके बारे में शॉर्ट में मैं आप लोगों को बता देती हूँ। इसकी रेंज की यदि हम बात करें तो यह है 300 किलोमीटर की। थल सेना और नौसेना के लिए बनाई गई है, साथ ही धरती और जहाज के सरफेस से इसे चलाया जा सकता है। और इसी का अनावरण किया गया है इसराइल के द्वारा। इसराइल की यदि हम बात करें तो यरूशलेम ये इसे अपनी राजधानी मानता है, ये चर्चे में था। किसके कारण? अल अक्सा मस्जिद के कारण। इस हाल ही में यहाँ के नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं, इनका नाम है नेफ्ताली बेनेट। प्राइम मिनिस्टर पद की शपथ लेने के बाद इसके दूसरे दिन ही गाजा पट्टी में फिर से आक्रमण इन्होंने शुरू करवा दिया था। हाल ही में यानी कि 15 जून को जो इसराइल है ये दुनिया का पहला मास्क फ्री कंट्री भी बन गया है। तो ये सभी आप याद रखेंगे। साथ ही ये मेडिटेरियन सी से सीमा साझा कर रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा जयपुर में। जयपुर जो कि राजस्थान की राजधानी है, यहाँ भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण किया जाएगा। दो चरणों में ये कंप्लीट होगा। इसकी बैठक क्षमता होगी पचहत्तर हज़ार लोगों की। अब देखिए इस क्वेश्चन में लिखा है भारत का दूसरा सबसे बड़ा और दुनिया का तीसरा बड़ा। तो ये तो आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम ये भी भारत में है। अब ये दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है तो ऑब्वियस है कि भारत का भी सबसे बड़ा होगा, जो कि स्थित है अहमदाबाद में। मोटेरा स्टेडियम पहले इसका नाम था, बाद में पटेल स्टेडियम किया गया और अब इसका नाम है नरेंद्र मोदी स्टेडियम। ये गुजरात के अहमदाबाद में है और अब दूसरा बनाया जाएगा राजस्थान के जयपुर में। देखिए जयपुर जिसे हम पिंक सिटी या भारत का पेरिस कहते हैं, इसी जयपुर में भी हाल ही में भारत का पहला अंगदान स्मारक यानी कि ऑर्गन डोनर मेमोरियल ये स्थापित किया गया था। और आप क्या याद रख सकते हैं? और अभी हाल ही में केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा स्मार्ट सिटीज़ की जो लिस्ट जारी की गई थी, इसमें भारत के दो शहरों को स्थान दिया गया है, जयपुर और मध्य प्रदेश के इंदौर को। तो ये हमने बात कर ली जयपुर की और अहमदाबाद की। बाकी के जो दो ऑप्शन हैं, ये भी स्टेडियम से ही रिलेटेड है। यदि हम बात करें धर्मशाला की, जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ये तो आप लोगों को मालूम है कि दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित क्रिकेट स्टेडियम ये धर्मशाला में है। लेकिन अभी हाल ही में अप्रैल में ये घोषणा की गई है कि इसी हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित एक नया क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा लाहौल घाटी के पास, जिसका नाम होगा लाहौल क्रिकेट स्टेडियम। ये धर्मशाला से भी ऊंचा होगा। इसकी ऊंचाई समुद्र तल से होगी ग्यारह हज़ार फीट की। अब यदि हम बात करें राउरकेला की, हालांकि ये क्रिकेट स्टेडियम से रिलेटेड नहीं है, ऊपर के तीनों ऑप्शन क्रिकेट स्टेडियम से रिलेटेड है। और राउरकेला की यदि हम बात करें तो हाल ही में ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने यह घोषणा की थी कि भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये राउरकेला में बनाया जाएगा और ये बनना शुरू भी हो चुका है। अगला क्वेश्चन है, कल्पना चावला के बाद अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला कौन बनी है? तो ये तो आप सभी जानते हैं कि भारतीय मूल की ऐसी पहली महिला कल्पना चावला जी ही थी जिन्होंने अंतरिक्ष में उड़ान भरी थी और अब भारतीय मूल की ये दूसरी महिला बनने जा रही हैं सिरिसा बांदला, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। इनका जन्म भारत में हुआ था, आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में इनका जन्म हुआ था। देखिए ये वही गुंटूर जिला है जहां कुछ समय पहले ही यहाँ की जो लाल मिर्च है, जो कि चर्चे का विषय रही है, यहाँ की लाल मिर्च को ट्रेन के द्वारा पहली बार सप्लाई किया गया है बांग्लादेश को। और इसी गुंटूर में इनका जन्म हुआ है और ये अंतरिक्ष की सैर पर रवाना होंगी अगले ही हफ्ते यानी कि 11 जुलाई को। अब यदि हम बाकी ऑप्शन की बात करें तो माव्या सूदन, इनका नाम भी अभी चर्चे में रहा है। जम्मू कश्मीर की ये पहली महिला फाइटर पायलट बनी है। और यह एक और नाम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नूरा अल मतरोशी। ये कौन है? तो ये यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री होंगी। इसकी घोषणा कुछ समय पहले ही की गई थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रोजेक्ट बोल्ड की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में राजस्थान में की गई है। बोल्ड यानी कि bamboo oasis on lands in drought. अभी है क्या? तो ये जो आप देख रहे हैं ये है बैम्बू यानी कि बांस। यदि आपसे पूछा जाए कि ये जो बांस है ये क्या है, तो देखिए ये पेड़ नहीं है, ये घास है। मैं आप लोगों को बता दूं कि 2018 में इस बांस को पेड़ की कैटेगरी से हटा दिया गया था और घास की कैटेगरी में डाल दिया गया था। वो किस लिए? तो देखिए जंगलों में जो आदिवासी लोग रहते हैं ये इनकी अमूल धरोहर होती है और पेड़ तो काटे नहीं जा सकते, पेड़ काटना मना है, इसके कारण इसे घास की कैटेगरी में डाला गया ताकि इसे काटना सुलभ हो सके। तो ये तो आप सभी जानते हैं कि बांस का उपयोग काफ़ी सारी चीज़ों में किया जाता है, जैसे कि सबसे ज़्यादा तो फर्नीचर में, इसके बाद सजावटी चीज़ों में और भी काफ़ी सारी चीज़ों में बांस का इस्तेमाल किया जाता है। और बांस की खास बात क्या है कि एक बांस मतलब कि ये 120 साल तक जीवित रह सकता है और इससे भी इम्पोर्टेंट ये है कि ये कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर सकता है। और इसी के उत्पादन पर यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे लगाएं, इसके लिए सरकार इसके लिए प्रोत्साहन दे भी रही थी। और इसी के तहत जो के वी आई सी है, खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग, ये राजस्थान में लेकर के आ गई है बोल्ट प्रोजेक्ट। इसके तहत होगा क्या, राजस्थान आप सभी जानते हैं कैसा एरिया है, सूखा एरिया है। तो ये जो परियोजना है ये राजस्थान के शुष्क और अर्धशुष्क भूमि पर जो क्षेत्र है यहाँ बांस आधारित ग्रीन पैच बनाने का प्रयास करेगी और इसी के लिए इसने ये योजना लॉन्च कर दी है राजस्थान से। राजस्थान की राजधानी है जयपुर। जयपुर के बारे में सारी चीज़ें अभी मैंने आप लोगों को बताई हैं। अब यदि हम राजस्थान से ही रिलेटेड कुछ करंट के क्वेश्चन डिस्कस करें तो हाल ही में भारत का बावनवां टाइगर रिजर्व ये राजस्थान का ही बना है, विषधारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। साथ ही भारत का पहला बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला यानी कि जैव ईंधन नीति लागू करने वाला पहला राज्य ये भी राजस्थान ही बन गया है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी कंपनी दुनिया का पहला प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन जिसका नाम है जायकोव डी ये लॉन्च करेगी? तो ये लॉन्च किया जाएगा जाइडस कैडिला के द्वारा, जो कि हैदराबाद में स्थित है। जायकोव डी जो कि प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन है। अब ये प्लाज्मिड ये है क्या? तो ये तो आप सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में डीएनए पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? तो हमारा जो शरीर है ये हज़ारों लाखों कोशिकाओं से मिलकर के बना है। कोशिका जो कि मानव शरीर के निर्माण की सबसे मूलभूत इकाई होती है, आप कह सकते हैं। तो ये जो डीएनए है, जैसे कि ये है कोशिका, कोशिका का जो न्यूक्लियस है यानी कि केंद्रक, इसी केंद्रक में पाया जाता है, क्या पाया जाता है? क्रोमोसोम। इसकी इमेज मैं अच्छे से बना नहीं पा रही हूँ। क्रोमोसोम को यदि आप खींचेंगे कुछ इस तरह से, फिर आगे जा कर के इसकी आकृति कुछ इस तरह से बनती है डीएनए। और इसकी जो संरचना है ये जीन कहलाती है। जीन की खोज की किसने थी? जोहानसन ने की थी। तो इसी डीएनए का आप कह सकते हैं एक छोटा सर्कुलर हिस्सा होता है प्लाज्मिड, इसलिए इसे नाम दिया गया है प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन। तो ये जो वैक्सीन है इंसानों की बॉडी में सेल्स की यानी कि कोशिकाओं की मदद से कोरोना वायरस की स्पाइक प्रोटीन तैयार करेगी। और ऐसी वैक्सीन तैयार करने के लिए, मतलब कि ऐसी वैक्सीन मार्केट में लाया जाए, इसके लिए ये जो कंपनी है ये इंडियन ड्रग रेगुलेटर से मंजूरी मांग रही है। यदि ये अनुमति इसे मिल जाती है तो सालाना ये जो कंपनी है 10 से 12 करोड़ इसकी डोज तैयार कर सकेगी। तो इस कंपनी का नाम आप याद रखेंगे और वैक्सीन का नाम याद रखेंगे। वैक्सीन का नाम है जायकोव डी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अयमन बेना बदरहमान किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये भी हाल ही में अल्जीरिया के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। इनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। अल्जीरिया की यदि हम बात करें तो ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है। आप ये भी याद रखेंगे कि इसकी सीमा मेडिटेरियन सी से लग रही है। कई बार एग्जाम में चार ऑप्शन दिए जाते हैं और पूछा जाता है ऐसा कौन सा देश है जिसकी सीमा भूमध्य सागर से नहीं लग रही, तो अल्जीरिया ये इससे सीमा साझा कर रहा है। अभी हमने इसराइल के बारे में भी डिस्कस किया था, इसकी भी सीमा मेडिटेरियन सी से लगती है। अल्जीरिया की राजधानी की यदि हम बात करें तो ये है अल्जीरियर्स, करेंसी है अल्जीरियाई दिनार। आप ये भी देख पा रहे हैं कि जो प्राइम मेरिडियन लाइन है ये इसे क्रॉस कर रहा है, मतलब कि देखिए जहाँ प्राइम मेरिडियन लाइन और इक्वेटर जहाँ ये मिलती है, कहाँ मिलती है? गल्फ ऑफ गिनी में। तो प्राइम मेरिडियन लाइन ये अल्जीरिया से होते हुए जा रही है। अफ्रीका महाद्वीप आप देख पा रहे हैं एकमात्र ऐसा महाद्वीप जहाँ से कर, कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा ये तीनों ही गुजर रही है। अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है जिसका नाम है बोत्सवाना। यहाँ भी हाल ही में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा पाया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने शॉप साई ऐप लॉन्च किया है? ये भी हाल ही में फ्लिपकार्ट के द्वारा लॉन्च किया गया है। देखिए यहाँ लिखा भी हुआ है start your own online business, यानी कि खुद का आप ऑनलाइन बिजनेस शुरू कर सकते हैं। और इसके लिए आपको अपने मोबाइल नंबर से इसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा। इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि इसमें बिना किसी इन्वेस्टमेंट के ऑनलाइन कारोबार को शुरू करने में ये व्यक्तियों की मदद करेगा। साथ ही जो छोटे-छोटे शहर हैं यहाँ भी ई कॉमर्स की जो पहुँच है ये सुलभ करा सकेगा। इसके लिए फ्लिपकार्ट ने लॉन्च कर दिया है शॉप साई एप्लीकेशन। फ्लिपकार्ट की यदि हम बात करें तो एक ई कॉमर्स कंपनी है। स्थापना 2007 में सचिन बंसल और बिन्नी बंसल ने की थी। हेडक्वार्टर स्थित है बैंगलोर कर्नाटक में। और आप लोग एक प्रसिद्ध ई कॉमर्स कंपनी का नाम सुनते होंगे मिंट्रा। मिंट्रा को फ्लिपकार्ट ने ही खरीदा है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य बिजली संकट का सामना कर रहा है? तो हाल ही में पंजाब में बिजली संकट की समस्या देखने को आ रही है और ये समस्या इतनी गहरा गई है इस समय कि लोग सड़क पर भी उतर आए हैं। यहाँ पावर कट भी हो रहा है। देखिए हुआ क्या है कि पंजाब को जितनी बिजली की ज़रूरत है, मतलब कि इसे चाहिए 14,225 मेगावाट, लेकिन सरकार के द्वारा जो व्यवस्था की गई थी ये है 12,800 मेगावाट की। आप कह सकते हैं लगभग डेढ़ हज़ार मेगावाट का यहाँ गैप आ गया, मतलब कि जितनी बिजली चाहिए थी उतनी मिल नहीं सकी, जिसके कारण यहाँ पावर कट किया जा रहा है। और पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा एसी चलाने वालों पर भी पाबंदी लगाई गई है। मात्र दो घंटे दिन में यहाँ एसी चलाई जा सकेगी, वो भी सुबह के समय में। और संकट इतना गहरा गया है, मतलब कि इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि Punjab state power corporation limited है जो, इसने जो औद्योगिक क्षेत्र हैं, मतलब कि पंजाब की जो फैक्ट्रियां हैं, ये अब दो दिन तक बंद रहेगी ताकि बिजली की आपूर्ति पूरी की जा सके। यह है पंजाब का पूरा मैटर। पंजाब की यदि हम बात करें तो इसकी राजधानी चंडीगढ़, मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, राज्यपाल है बीपी सिंह बदनौर।
कोवैक्स गठबंधन में शामिल होने वाला ये भारत का पहला राज्य है। विनी महाजन का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जो कि पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, त्रिपुरा के नए राज्यपाल कौन बने हैं? देखिए यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ होना चाहिए त्रिपुरा के नए लोकायुक्त। इसे मैं पीडीएफ में मॉडिफाई कर दूंगी। तो केंद्र में होते हैं लोकपाल, जो कि केंद्र के लोकपाल पहले लोकपाल बनाए गए थे पिनाकी चंद्र घोष, 2019 में इनकी नियुक्ति हुई थी। लोकायुक्त जो कि राज्यों में होते हैं, तो त्रिपुरा के नए लोकायुक्त बन गए हैं के एन भट्टाचार्य, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। इनकी नियुक्ति त्रिपुरा के नए लोकायुक्त के रूप में की गई है। और यहाँ जो लोकायुक्त अधिनियम है 2008 से लागू है। 2012 में त्रिपुरा का पहला लोकायुक्त नियुक्त किया गया था। और यदि देखा जाए तो ये जो के एन भट्टाचार्य हैं, ये हैं त्रिपुरा के तीसरे लोकायुक्त। एक ऑप्शन यहाँ बच गया डी के जैन, जो कि बीसीसीआई के पहले लोकपाल बनाए गए। अब हम जान लेते हैं त्रिपुरा के बारे में, जो कि पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है। त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? बिप्लव कुमार देव। त्रिपुरा से रिलेटेड कुछ करंट के क्वेश्चन यदि हम डिस्कस करें तो हाल ही में यहाँ Jagat Tripura online portal launch किया गया है। साथ ही हाल ही में खबरों में रही ब्रू जनजाति, इसका संबंध यहीं से है। और हाल ही में त्रिपुरा के सबरूम में यहाँ का पहला एस ई जेड यानी कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन, इसकी आधारशिला भी रखी गई। तो ये सभी आप याद रखेंगे। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था, इसका right answer N Venudhar Reddy था। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, ताल ज्वालामुखी इसका विस्फोट कहाँ हुआ है? इसका जो भी आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.